अपने money plant को तेज़ी से हरा भरा और घना करने के लिए फरवरी मार्च के महीने में ये चार काम आपको अपने money plant के पौधे में अवश्य करनी चाहिए। इस काम से आपका मनी का प्लांट काफ़ी हरा भरा घना हो जाएगा और तेज़ी से ग्रोथ करेगा। Hello friends, कैसे हैं आप सभी? हमारे चैनल simple home gardening पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ठंड के समय money plant की हालत जो है वो ख़राब हो जाती है, तो आप उसे फिर से हरा भरा और घना कैसे बना सकते हैं। देखिए, ये मेरा एक money plant का पौधा है। इसके पत्ते अभी काफ़ी स्वस्थ नज़र आ रहे होंगे क्योंकि मैंने इसे इंडोर ही रखा हुआ था। इस पर कोई भी ओस ठंड के मौसम में नहीं पड़ रही थी, जिससे ये काफ़ी healthy प्लांट बना हुआ है। लेकिन इसके बीच में बहुत सारे पत्ते जो हैं वो ख़राब हो चुके हैं, सूख चुके हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपका money plant फिर से हरा भरा और घना हो जाएगा। दोस्तों, कुछ ज़रूरी काम मैं आपको बताने वाला हूं जिससे आपके money plant की काफ़ी ग्रोथ अच्छी हो जाएगी और आपका money plant जो है वो काफ़ी हरा भरा हो जाएगा। winter season में money plant बिल्कुल डोरमेंट पीरियड में चले जाते हैं, इनकी ग्रोथ बिल्कुल रुक सी जाती है, पत्ते सूखने लगते हैं, पत्तों में फंगस लगने लगते हैं। तो देखिए, मेरे money plant का हालत कुछ इस तरीके से हो चुका है winter season में। इसके ढेर सारे पत्ते जो हैं वो बीच में मॉस स्टिक के आसपास सूख चुके हैं। तो सबसे पहला काम आपको यही कर लेना है कि जितने भी सूखे पत्ते हैं उसे हटा दीजिएगा। सूखे पत्ते जो होते हैं ये प्लांट के न्यूट्रिएंट्स को लेते रहते हैं, जिससे प्लांट की जो एनर्जी है वो अच्छे से नए नए पत्ते बनाने में नहीं इन्वेस्ट हो पाती है। यही जो सूखे पत्ते हैं वही प्लांट की एनर्जी को खींचते रहते हैं। तो इस तरह के सूखे पत्तों को आपको सारे सूखे पत्तों को हटा दीजिएगा। सारे ब्रांच में आपको अच्छी तरह से ढूंढ लेना है। पूरे प्लांट में जितने भी सूखे पत्ते हैं उसे हटा दीजिएगा। उसके साथ साथ गमले में नीचे भी बहुत सारे सूखे पत्ते हों या सूखे पत्ते जो गमले में गिरे हुए हैं वो भी फंगस का कारण बनते हैं, जिससे money plant का पत्ता जो है वो ख़राब होने लगता है। तो वैसे पत्तों को भी आप हटा दीजिएगा। उसके साथ साथ इस तरह के जो पत्ते हैं जो बिल्कुल आधा सूख चुके हैं और आधा हरे हैं, ये फंगस की वजह से होता है। तो इस तरह के पत्तों को भी आपको अपने money plant पे नहीं रहने देना है, उसे हटा देना है। इस तरह के पौधे जो हैं वो इन्फेक्शन फैलाते हैं सारे प्लांट में, जिससे पौधों की और पत्तियां जो है वो ख़राब होने लगती है। तो देखिए, मैंने कितने सारे पत्तों को अपने money plant से हटा दिया है, चाहे वो ख़राब पत्तियां हो या सूखी पत्तियां हो, सारे पत्तियों को मैंने अपने money plant से हटाकर अपने money plant को बिल्कुल फ्रेश बना लिया है। कुछ इस तरीक़ा से मैंने अपने money plant से सारी पत्तियों को हटा दिया है। और अब हम दूसरा काम करेंगे। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण काम आपको ये करना है कि किसी पतली सी टूल से आप अपने money plant की गुड़ाई अच्छी तरह से कीजिएगा। मिट्टी सख्त हो जाती है winter season में, क्योंकि ये डोरमेंट पीरियड में होता है, तो money plant की केयर हम winter season में उतना नहीं कर पाते हैं।
तो अब इसका डोरमेंट पीरियड से बिल्कुल बाहर समय आ गया है, इसकी ग्रोथ का समय आ गया है। गर्मियों में गर्मियों में ये काफ़ी अच्छी तरह से ग्रोथ करता है। तो जड़ों को बचाकर आपको इसकी गुड़ाई करनी है, न कि जड़ों को तोड़ दें। बिल्कुल पतली सी आप टूल ले लीजिएगा और धीरे धीरे ऊपर की मिट्टी को आप इस तरह से जो है हटा दीजिएगा। जड़ें बस दिखनी चाहिए, इतनी आपको गुड़ाई करनी है, ज़्यादा गहरी गुड़ाई आप मत कीजिएगा। जड़ें बस नज़र आने लगे, हल्की हल्की गुड़ाई आपको कर देनी है, जड़ें दिखने लायक हो जाए, ताकि इसमें हम आगे वीडियो में fertilizer भी ऐड करेंगे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। एक घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। एक घंटे के बाद आपकी मिट्टी जब कुछ इस तरह से सूख जाए, हल्की सूख जाए, तो अब इसमें हम fertilizer ऐड करेंगे। तो दोस्तों money plant को अधिक नाइट्रोजन वाला fertilizer पसंद होता है, जिससे इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। तो सबसे पहला जो fertilizer आपको ऐड करना है ये गोबर खाद है, फुली डिकम्पोस्ट गोबर खाद है, बिल्कुल पुरानी ये अच्छी गोबर, अच्छी क्वालिटी की गोबर खाद है। तो इस तरह की गोबर खाद आपको अढ़ाई से तीन सौ ग्राम लेना है और इस तरह से अपने money plant को जहां अपने चारों तरफ सर्कल, सर्कल में गुड़ाई किया था उसी में इस fertilizer को दे देना है। इसमें हर तरह के पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम, जो money plant की ग्रोथ में हेल्प करेंगे और काफ़ी अच्छा हमारा जो money plant है वो हरा भरा रहेगा। Money plant को कीड़े मकोड़ों से बचाने के लिए साल में एक बार उसमें नीम खली का यूज आप ज़रूर कर लीजिएगा। इससे नीम खली जो होता है कीड़ों कीड़ों और मकोड़ों को ख़त्म कर देता है। तो एक मुट्ठी साल में एक बार आपको नीम खली जो है डालना है ज़रूर अपने money plant के पौधे में।
हर कोई यही चाहता।
मनी चाहता है कि हमारा money plant का पौधा जो है वो काफ़ी हरा भरा रहे, इसकी पत्तियां बिल्कुल हरी रहे और बड़ी बड़ी निकल कर आए। तो इसके लिए आपको हाई नाइट्रोजन वाला fertilizer का यूज करना पड़ेगा। इसके लिए मैं यूरिया का यूज कर रहा हूँ। दो ग्राम आपको यूरिया लेना है। यूरिया में हाई नाइट्रोजन होते हैं जो इस money plant की पत्तियों को बड़े होने में और हरे रहने में हेल्प करेंगे। उसके साथ साथ आपको दो ग्राम एप्सम सोल्ट लेना है। एप्सम सोल्ट जो होता है वो पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को तेज कर देता है, जिससे पौधों में क्लोरोफिल की क्वांटिटी जो है वो बढ़ जाती है पत्तियों में, तो आपका पत्ता बिल्कुल हरा भरा रहता है। इस तरह से पत्ते जो है चमकदार भी होते हैं एप्सम सोल्ट डालने से। तो आपको यूरिया और एप्सम सोल्ट का यूज अपने money plant के पौधे में ज़रूर करना है। ये दोनों केमिकल fertilizer होते हैं, आपको आसानी से मिल जाएंगे मार्केट में। तो दोनों को आपको अपने money plant के पौधे में ज़रूर डालना है, जिससे money plant का पौधा जो हो काफ़ी हरा भरा रहेगा और पत्तियां चमकदार बिल्कुल खिलकर आएंगी। उसके बाद अब आप अपने money plant में अच्छी तरह से पानी दे दीजिएगा और पानी देने के बाद आपको जितनी भी इसकी ब्रांचेज जो है वो लटकी हैं इस तरह से, मेरे ढेर सारे ब्रांचेज जो है वो ज़मीन को टच कर रहे हैं, तो उसे मैं इस तरह से बांध देता हूँ। दोस्तों बांधने के लिए आप किसी भी रस्सी का यूज कर सकते हैं। बस आपको चारों तरफ से अपने मॉस स्टिक के आसपास इस ब्रांचेज को लपेटना है ऊपर की ओर और चारों तरफ से उसे बांध देना है लपेट कर, ताकि जो money plant है वो काफ़ी घना नज़र आए और money plant का पौधा जो है वो मॉस स्टिक में अच्छी तरह से स्टेबल हो सके। नेक्स्ट काम आप फोलियर स्प्रे भी कर सकते हैं अपने money plant के पौधे में। दो ग्राम यूरिया आपको लेनी है और दो ग्राम इप्सम सोल्ट ले लीजिएगा और दोनों को अच्छी तरह से एक लीटर पानी में अच्छी तरह से डिजोल्व कर लीजिए और डिजोल्व करने के बाद आप पत्तों पर भी स्प्रे कर सकते हैं, क्योंकि पत्ते पर पौधे, पौधों को जो fertilizer पत्तों पर स्प्रे किया जाता है वो पौधों को जल्दी मिल पाता है, पौधे जल्दी इंटैक्ट कर पाते हैं इस तरह के fertilizer को, और पत्तों में काफ़ी ज़्यादा हरापन इससे आएगा और काफ़ी हमारा जो प्लांट है वो हेल्दी रहेगा, काफ़ी हरा भरा आपका money plant रहेगा। तो इस तरह से आप इसे पत्तों पर स्प्रे भी कर सकते हैं, जिससे पत्तों की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी निकल कर आएगी, काफ़ी निखर कर आएगी। पत्तों का जो हरापन होता है इस तरह से चमकदार आपके पत्ते निकलेंगे money plant के, और money plant फिर से आपका बिल्कुल हरा भरा हो जाएगा। तो इस तरह से चारों तरफ आप अपने money plant के चारों तरफ इस यूरिया और इप्सम सोल्ट का स्प्रे कर सकते हैं, पानी में घोल कर इसे दे सकते हैं। बेस में भी मैंने डाला और आप इसके पत्तों पर भी दे सकते हैं, दोनों ही तरह से आप दे सकते हैं। इसके साथ साथ मॉस स्टिक को भी भिगाना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि money plant के जितने भी एरियल रूट्स होते हैं वो मॉस स्टिक से ही अटैच होते हैं। तो मॉस स्टिक आपका जब गीला रहेगा, उसमें मॉइस्चर मौजूद होगा, उसमें fertilizer की क्वांटिटी मौजूद होगी, तो आपका money plant और तेज़ी से ग्रोथ करेगा, उसे भरपूर मात्रा में न्यूट्रिएंट मिलेंगे, जिससे आपका मनी का प्लांट जो है वो काफ़ी हरा भरा और घना हो जाएगा। तो मॉस स्टिक को भी आपको बराबर उससे पानी से बिल्कुल स्प्रे करके भिगा कर रखिएगा। उसे इस तरह से गीला रखने से money plant का पौधा और तेज़ी से ग्रोथ करता है और तेज़ी से वो घना होता है और काफ़ी हरा भरा रहता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल simple home gardening को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाइएगा। नेक्स्ट वीडियो तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.